नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Doubtji में। मैं हूं धीरज कुमार। तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि आप लोग किस तरीके से HCF prime factorization method से बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अगर आप लोगों को दोस्तों HCF निकालने नहीं आता है, अगर आप लोग को पता नहीं है कि HCF होता क्या है, तो उसके वीडियो मैंने पहले ही अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है। आप चाहे तो उसे हमारे चैनल पर जाकर के देख सकते हैं, या तो मैं उस वीडियो का लिंक आपको इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से भी इस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल हम लोग आज बात करने वाले हैं HCF by prime factorization method. Means कि दोस्तों हम लोग HCF को Prime factorization method के कैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों Prime factorization method को हिंदी में हम लोग बोलते हैं अभाज्य गुणनखंड। ठीक है दोस्तों, तो Prime factorization method को हम लोग हिंदी में बोलते हैं अभाज्य गुणनखंड। ठीक है दोस्तों, तो ये आप लोग को पता चल चुका होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले इस बात जानेंगे कि HCF को हम लोग किस तरीके से दो संख्याओं का HCF हम लोग किस तरीके से निकाल सकते हैं Prime factorization method से, और उसके बाद हम लोग जानेंगे दोस्तों कि किस तरीके से हम लोग तीन संख्याओं का HCF prime factorization method से निकाल सकते हैं। तो दोस्तों बिना देर के हुए चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि मैं जब भी नई वीडियोस डालूँ तो आपके पास वो सबसे पहले पहुंचे और आप उसका सबसे पहले लाभ उठा पाएंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने दो संख्याओं का एग्जाम्पल ले लिया है, जो जो कि है अठारह और छप्पन का हमें यहाँ पे HCF निकालना है। HCF निकालना है तो हमें निकालना है Prime factorization method से। ठीक है दोस्तों, तो अठारह और छप्पन का हमें Prime factorization method से HCF निकालना है। तो चलिए हम लोग दोस्तों निकालते हैं। तो इसको हम लोग किस तरीके से निकालते हैं दोस्तों, देखिए मैं आप लोग को बता देता हूँ। तो सबसे पहले हमें अठारह का फैक्टर पता करना होता है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए अठारह को हम लोग ऐसे लिख लेंगे और इसका हम लोग फैक्टर निकाल लेंगे। तो इसको दो से हम लोग लगा देंगे तो दो से नौ बार में चला जाएगा। अब देखिए ये कितना से लगेगा, नौ तीन से लगेगा, तो तीन तीन का हमारा नौ हो गया। अब देखिए अब ये फिर से इसको तीन से एक बार लगा देंगे तो एक आ जाएगा। तो जब आपका समझे कि एक आ जाए दोस्तों, आप समझिए कि मेरा फैक्टर निकल चुका है। तो देखिए अठारह का हमारा फैक्टर निकल चुका है। अब देखिए हम लोग छप्पन का निकालेंगे। तो छप्पन का चलिए हम लोग यहाँ पे लिखते हैं दोस्तों सिंपल तरीके से। अब इसका भी उसी तरीके से हम लोग फैक्टर निकाल लेंगे। तो इसको दो से हम लोग लगाएंगे, दो से ही कटेगा, दो दूना चार और दो अठे सोलह, अट्ठाईस बार में कट गया। अभी दो से इसको काटेंगे तो दो एकम दो और दो चौका आठ, चौदह बार में कट गया। अब इसको दो से काटेंगे तो ये सात बार में चला गया। अब देखिए इस सात को हम लोग सात से एक बार में काट देंगे। तो इसका भी देख सकते हैं दोस्तों कि हमारा एक आ चुका है।
इसका मतलब कि दोस्तों हमारा छप्पन का भी फैक्टर निकल चुका है। तो हमारा पहला प्रोसेस तो कंप्लीट हो गया कि हमने दोनों संख्याओं का फैक्टर निकाल लिया है। अब जब भी आप दोनों संख्याओं का फैक्टर निकाल ले तो आपको इन्हें देखिए कैसे लिखना है। अब उसके बाद देखिए अठारह का जो फैक्टर है उसको आपको अठारह के सामने लिख देना है, ठीक है। तो देखिए दो तीन तीन है, दो तीन तीन, ये हमारा है अठारह का फैक्टर, ठीक है दोस्तों, अठारह का हमारा फैक्टर। अब देखिए छप्पन का फैक्टर हम लोग देखते हैं, छप्पन का फैक्टर हम लोग देखते हैं तो छप्पन का देखते हैं दोस्तों, दो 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 और सात, दो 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 और ये सात, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा है छप्पन का फैक्टर, ठीक है। अब हम लोग देखिए क्या करेंगे इसके बाद। तो दोस्तों हमने तो इसका प्राइम फैक्टर निकाल लिया, लेकिन अब हमें क्या करना है, अब हमें ये देखना है कि इन दोनों में कॉमन कौन कौन सी संख्या है, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम लोग देखते हैं इन दोनों में कौन सी संख्या कॉमन है। इसमें देखिए इसमें दो कॉमन है, दोनों में दोनों में दो कॉमन है, ठीक है दोस्तों। अब उसके बाद देखिए और कोई संख्या इन दोनों में कॉमन है या नहीं, ठीक है दोस्तों। तो और यहाँ पे देख सकते हैं कि कोई भी संख्या इसमें कॉमन नहीं है, ठीक है दोस्तों, बस एक दो ही इन दोनों में कॉमन है। तो देखिए दोस्तों अठारह और छप्पन का जो HCF हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा, वो देखिए कितना होगा। अब जब आपने कॉमन दोनों संख्याओं का निकाल लिया तो अब उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखेंगे हम लोग HCF of अठारह एंड छप्पन। हमें अठारह और छप्पन का HCF निकालना था, तो जो भी आपको यहाँ पे संख्या कॉमन आए उसको आपको यहाँ पे लिख देना है और वो हो जाएगा हमारा आंसर। अगर एक से ज़्यादा आता तो उन दोनों को गुना कर देते, जो आता वो हो जाता हमारा आंसर, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों मैं आप लोग को एक और दो संख्या वाला जो HCF होता है उसे मैं एक एक और बात समझाना चाहूँगा, जिससे कि आपको कोई भी डाउट रहना जाए। तो जैसे मैं एग्जांपल ले लेता हूँ एक ठो चौबीस और छत्तीस। अब इन दोनों का मान लीजिए हमें HCF निकालना है, HCF HCF निकालना है Prime factorization method से। तो कैसे निकालेंगे देखिए, चौबीस का हम लोग उसी तरीके से पहले फैक्टर निकाल लेंगे। चौबीस का फैक्टर चलिए निकाल लेते हैं, तो दो से इसको भाग करेंगे तो हमारा बारह बार में जाएगा, फिर इसको दो से भाग करेंगे तो ये छः बार में चला जाएगा, फिर इसको दो से भाग करेंगे तो तीन बार में चला जाएगा, ठीक है दोस्तों। तब हम लोग यहीं पर रुक जाता है तो आप इसे एक बार और डिवाइड कर सकते हैं, तीन से हम लोग इसको डिवाइड करेंगे तो एक बार में चला जाएगा। चौबीस का तो हमारा फैक्टर निकल गया है दोस्तों। अब देखिए हमें छत्तीस का HCF निकालना है, छत्तीस का दोस्तों फैक्टर निकालना है सबसे पहले। तो छत्तीस का फैक्टर देखिए दो से अठारह बार में चला जाएगा, ठीक है दोस्तों। अब इसको दो से काटेंगे तो दो से नौ बार में चला जाएगा, अब ये नौ तीन से तीन बार में कट जाएगा और ये तीन तीन से एक बार में चला जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा फैक्टर निकल चुका है चौबीस और छत्तीस का। तो हमें क्या करना है, अब देखिए चौबीस का हम लोग फैक्टर जो है ऐसे लिख लेंगे यहाँ पर, चौबीस का हम लोग यहाँ पे फैक्टर लिख लेंगे। तो चौबीस का है दो गुना दो गुना दो गुना तीन, ठीक है। देखिए दोस्तों तीन ठो हमारा दो है और एक ठो तीन है, ठीक है। एक आप लिखे भी या नहीं भी लिखे तो भी आपका वही रहेगा, ठीक है। एक आप नहीं लिखे तो ही अच्छा रहेगा। अब उसके बाद देखिए छत्तीस का हम लोग लिख लेंगे फैक्टर। तो छत्तीस का फैक्टर देखिए दो है दो ठो, तो दो ठो दो लिख लेंगे। अब उसके बाद तीन है दो ठो, तो तीन को भी हम लोग दो ठो लिख लेंगे। अब उसके बाद देखिए कैसे बनेगा दोस्तों। तो इसके बाद मैंने आपको क्या बताया था कि इन दोनों में आपको कॉमन ढूंढना है। तो चलिए हम लोग इन दोनों में दोस्तों कॉमन ढूंढते हैं। तो देखिए इन दोनों में आपको दो कॉमन दिख रहा होगा। अब इसके बाद देखिए हम लोग को कौन कॉमन मिल रहा है। अब इसके बाद भी ये दोनों कॉमन मिल रहा है, दो, एक और दो हमारा कॉमन मिल गया। अब इसके बाद देखेंगे ये तो तीन भी कॉमन है दोस्तों, तो हमारा दो दो तीन हमारा कॉमन है। तो जो भी कॉमन है उसके जगह पे हम लोग सिर्फ एक ही संख्या लिखेंगे। तो HCF ऑफ चौबीस एंड छत्तीस इज इक्वल टू हो जाएगा जो हमारा बचा है, जैसे कि कॉमन जो है उसको हम लोग लिखेंगे। दो कॉमन है और एक और दो कॉमन है और उसके बाद हमारा ये तीन कॉमन है, तो इसको भी हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे। अब देखिए इसको हम लोग गुना कर देंगे और जो आ जाएगा वो हो जाएगा हमारा आंसर। तो दो दूना हमारा कितना हो जाएगा दोस्तों चार, और चार गुना तीन करेंगे तो बारह। तो जो बारह आ गया दोस्तों ये हमारा हो गया HCF. चौबीस और छत्तीस का हमारा HCF हो जाएगा दोस्तों बारह, ठीक है। तो आप लोग को दो संख्याओं का तो समझ में आ चुका होगा Prime factorization method से कैसे निकाला जाता है HCF. लेकिन अब मैं आप लोग को बताने वाला हूं दोस्तों कि आप लोग तीन संख्याओं का HCF किस तरीके से निकाल सकते हैं Prime factorization method से। तो चलिए दोस्तों हम लोग तीन संख्याओं का HCF सीखते हैं। तो दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पे एक एग्जांपल ले लिया है तीन संख्याओं का। तो यहाँ पे हमारा बारह, आठ और बीस, तो बारह, आठ और बीस का हमें दोस्तों HCF निकालना है तो Prime factorization method से। तो कैसे निकालेंगे, तो जैसा मैंने आपको बताया था दो संख्याओं का निकालने के लिए, ये भी सिर्फ उसी तरीके से बनेगा और बहुत ही सिंपल तरीका है। देखिए कैसे बनेगा। तो सबसे पहले हम लोग जो बारह है उसको ऐसे लिख लेंगे और इसका हम लोग फैक्टर निकाल लेंगे। तो इसको दो से हम लोग भाग करेंगे तो दो से छः बार में चला जाएगा। अब इसको दो से भाग करेंगे तो तीन बार में चला जाएगा और इस तीन को हम लोग एक बार भाग लगाए या नहीं लगाए वो भी चलेगा, ठीक है दोस्तों। तो हमारा बारह का तो दोस्तों फैक्टर निकल चुका है, बारह का फैक्टर निकल चुका है। तो अब हमें किसका निकालना है, आठ का। चलिए आठ का हम लोग फैक्टर निकालते हैं। तो आठ का फैक्टर देखिए दो से इसको लगाएंगे तो दो से चार बार में कट जाएगा। अब चार दो से कट जाएगा दो बार में, अब दो से दो एक बार में कट जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा आठ का भी दोस्तों फैक्टर निकल चुका है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। अब हमको निकालना है बीस का फैक्टर, ठीक है दोस्तों। तो आप भी मेरे साथ बोलते जाइए या बनाते जाइए दोस्तों। बीस का फैक्टर अब हमें निकालना है। चलिए बीस का फैक्टर हम लोग निकाल लेते हैं। तो बीस का फैक्टर हम लोग दो से निकालेंगे, दस बार में चला जाएगा। अब दस दो से हमारा पाँच बार में चला जाएगा और ये पाँच हमारा पाँच से एक बार में चला जाएगा, ठीक है दोस्तों।
तो अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या था दोस्तों, तो नेक्स्ट स्टेप हमारा है कि बारह का फैक्टर जो है उसको आपको लिखना है उसके सामने। तो बारह का फैक्टर देखिए हमारा है दो और दो, एक और दो है और एक तीन है। इधर वाला जो है आपका वो फैक्टर है, ठीक है दोस्तों। तो दो दो और तीन हमारा है, तो दो दो और तीन हमने लिख लिया है यहाँ पर। अब उसके बाद हमारा आठ का फैक्टर लिखना है, तो आठ का हम लोग फैक्टर यहाँ पे लिख लेंगे दो दो और दो, तीन ठो दो है तो एक दो और तीन। अब देखिए इसका भी हमारा फैक्टर निकल के आ चुका है आठ का भी। अब देखिए बीस का हम लोग फैक्टर लिखेंगे, तो बीस का चलिए लिख लेते हैं। तो बीस का है दो दो पाँच, दो गुना दो गुना पाँच, ठीक है दोस्तों। तब हमने बीस का भी फैक्टर लिख लिया दोस्तों। तो अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या था दोस्तों, हमें ये देखना है कि इन ती, इन तीनों में कॉमन कौन है। हमने दो संख्या वालों में तो सिर्फ दो ही में देखा था कि कौन कॉमन है, लेकिन इसमें हमें देखना है कि तीनों में कौन सा संख्या कॉमन है। तो देखते हैं तीनों में, ये देखिए दो कॉमन है और ये भी दो कॉमन है दोस्तों, ये भी दो कॉमन है तीनों में। अब उसके बाद देखिए और कोई तो कॉमन नहीं है, नहीं है, जी हाँ, हमारा और कोई भी कॉमन नहीं बचा हुआ है। तो अब देखिए इसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे HCF of, ऑफ का मतलब क्या होता है दोस्तों, बारह आठ एंड बीस। देखिए बारह आठ और बीस का हमारा HCF, HCF कैसे निकलेगा, जैसे मैंने आपको बताया था जो भी कॉमन है दोनों में, तीनों यहाँ पे तीन संख्या वाला है तो तीनों में जो भी कॉमन है उसको आपको यहाँ पे लिख देना है। तो एक दो हमारा कॉमन है और एक और दो हमारा कॉमन है। अब जो जो दो, दो, दो या तीन ज़्यादा कॉमन होगा तो उसको आपको गुना कर देना है। तो दो दूना हमारा हो जाएगा चार, और देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा चार आ चुका है HCF. बारह आठ और बीस का हमारा HCF हो गया चार, ठीक है दोस्तों। तो मैं आप लोग को चाहूँगा कि एक और एग्जाम्पल से मैं आप लोग को समझा दूँ ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम रह ना जाए। तो चलिए हम लोग एक और संख्या से सीख लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मैंने एक और एग्जाम्पल ले लिया है यहाँ पर तीन संख्याओं का। तो चलिए हम लोग इसे अब सब सॉल्व करके देखते हैं। उसी तरीके से मैं दोस्तों दो एग्जाम्पल इसलिए ले रहा हूँ कि आपको आपको कोई भी प्रॉब्लम हो ना, ठीक है दोस्तों। अगर आप लोग को बनाने आ चुका होगा तो इसको आप बनाइए मेरे साथ ही और देखते हैं कि आप लोग को आया है या नहीं, तो इसे आप मेरे साथ ही बनाइए। तो सबसे पहले हमें क्या करना है दोस्तों, नौ का हमें फैक्टर निकालना है। तो चलिए नौ का फैक्टर निकाल लेते हैं। तो नौ दोस्तों कितने से कटेगा, तीन से कटेगा तीन बार में। अब ये तीन तीन से एक बार में कट जाएगा। तो दोस्तों हमारा नौ का फैक्टर निकल चुका होगा। मैं ऐसा करता हूँ कि आप लोगों ने भी नौ का फैक्टर निकाल लिया होगा। अब उसके बाद देखिए आप लोग पंद्रह का फैक्टर निकालिए। तो चलिए हम लोग साथ साथ पंद्रह का फैक्टर निकालते हैं। तो पंद्रह दोस्तों हमारा किससे कटेगा, पंद्रह हमारा पाँच से कटेगा। नहीं सर दोस्तों सबसे पहले हम लोग कम संख्या से काटते हैं। तो सबसे पहले हमारा तीन है तो तीन से हम लोग सबसे पहले काटेंगे। तो तीन से पाँच बार में कट जाएगा और ये पाँच जो है दोस्तों एक बार में कट जाएगा।
तो हमारा पंद्रह का भी दोस्तों फैक्टर निकल ही चुका है और आपका भी निकल चुका होगा। आप मेरे साथ ही करते रहिए दोस्तों ताकि आप भी सीख जाएंगे, इसलिए मैंने दो एग्जाम्पल लिया है। अब देखिए चौबीस का हम लोग फैक्टर निकालते हैं। चौबीस को हम लोग लिख लेते हैं और चौबीस को हम लोग दो से काटेंगे तो बारह बार में चला जाएगा। अब बारह को दो से करेंगे छः बार में, छः हमारा दो से तीन बार में और ये तीन तीन से हमारा एक बार में। तो दोस्तों हमारा नौ, पंद्रह और चौबीस का फैक्टर निकल चुका है। अब इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या था कि हमें उनके फैक्टर्स को उनके सामने लिखना है। जैसे नौ है तो नौ का फैक्टर सामने सामने लिख लेंगे तीन गुना तीन। अब देखिए हमारा पंद्रह है तो पंद्रह का फैक्टर हम लोग लिख लेते हैं, यहाँ पे हमारा है तीन गुना पाँच। अब देखिए उसके बाद हमारा किस कौन सा है चौबीस। चलिए चौबीस का फैक्टर देखते हैं, दो गुना दो गुना दो गुना तीन। अब देखिए दोस्तों ये हमारा तीनों संख्याओं का हमने फैक्टर लिख लिया। अब इसमें हमें देखना है कॉमन कौन कौन सी संख्याएं हैं। तो देखेंगे कि तीनों में आपको एक ही संख्या कॉमन दिख रही होगी, वो है ये तीन। ठीक है दोस्तों, तो हमारा तीनों में सिर्फ तीन ही कॉमन है। ठीक है, तो हमारा HCF इसमें क्या हो जाएगा दोस्तों, जो मैंने आपको क्या बताया कि अगर HCF में एक ही तो कॉमन है तो वही आपका आंसर हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे HCF of नौ, पंद्रह एंड चौबीस इज इक्वल टू हमारा तीन कॉमन है सिर्फ, तो तीन को हम लोग आंसर लिख देंगे। ठीक है दोस्तों, अगर इसी एक ज़्यादा, एक संख्या ज़्यादा आता तो हम लोग उसको गुना कर देते। तो दोस्तों आप लोग मेरे साथ बनाए होंगे तो आप बताइए कि आपका आंसर सही है या गलत। अगर सही है तो आप यस लिखें, अगर गलत है तो आप नो लिख दे या रॉन्ग लिख दे। ठीक है दोस्तों, तो अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो कृपया इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, जिससे कि हमें मोटिवेशन बनी रहती है। और अगला अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो उसे भी आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर के लिख सकते हैं। और दोस्तों अभी तक आप लोग, आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन को दबा करके सब्सक्राइब कर ले, और ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों, जिससे कि आप हमारी लेटेस्ट वीडियो रोज़ पाएंगे, हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेंगे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही, हम लोग फिर मिलेंगे कैसी और नए वीडियो को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।